तो पूछा एक student में तो आज बता रहा हूं उसको कि कैसे हम उसको करेंगे तो यह देखिए यहाँ पर Microsoft Access में ने उपन किया, यह ID है, इसे मैंने प्राइमरी की बनाया है, आप देख सकते हैं, पहले इसको हटा देता हूं, यह जो date हमने एंटर किया, यह हटा दिया, अब यहा primary key है, primary key का यही तो sign होता है, और यहाँ पर date and time data type रखा है, मैंने उपर auto number रखा है, तकि अपने आप number आता चला जाए, और अब यहाँ पर आ करके एक validation लगा है, यह validation आप देख सकते हैं, यहाँ पर इसे में थोड़ा पढ़ा करके दिखाता हूं, यह देखिए, यहाँ प बात समझ में आ रही है, तो यहाँ पर जैसे ही इसको okay करता हूं, और यहाँ पर आते हैं, तो अभी यहाँ पर देख सकते हैं, आज की current date क्या है, देखिए जरा, 7 मई है, तो देख सकते हैं, 7 मई 2021, आज की date है, अगर मैं यहाँ पर 7 मई एंटर करता हूं, देखिए, आगे बढ़ने ही नहीं देगा, इससे कम होना चाहिए, इससे ज्यादा नहीं होना चाहिए, या इसके बराबर भी आप नहीं रख सकते हैं, देखिए, यहाँ आगे नहीं बढ़ने देगा, इस validation का यही मतलब होता है, ठीक है, अब जैसे ही हम यहाँ पर 8 एंटर करेंगे, मैं च्हलर के, देखिए, आठ बी अर्टिए नहीं परमेंची करने देगा, यहाँ आगे हमोना चाहिए, जब थिर देखिए, च्प्रómo्ना लाओने रख सकते हैं, अगे हम आगे हमें चाहिए जैसे ही और यहाँ पर 6 कर दिया, यारी ठीक है, आप देखिए, नहीं चैन्सम 2021 आज का जो date है उससे पहले की date accept कर जाएगा बाद की date accept ने करेगा क्योंकि date formula के वज़े से बात समझ में आ रही है तो उम्मीद करता हूं इस tutorial से आपकी बात बन जाएगी Thank you for watching this video